हाय गाइस, मेरा नाम है sahil khanna और आज की वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहली News और बहुत बढ़िया News है भाई, Alibaba एक एक्सपेरिमेंट करने वाला है जहां पर एक घंटे के अंदर डिलीवरी होगी और यहां पर हम इंटरनेशनल बात कर रहे हैं, ग्लोबली एक घंटे के अंदर डिलीवरी, रॉकेट से डिलीवरी करने वाले हैं ये, रीयूजेबल रॉकेट्स हो गए। अब इसका मतलब ये हो सकता है कि Alibaba लॉन्चिंग स्टेशन टाइप्स बनाए अलग अलग जगहों के अंदर और एक जगह से लॉन्च होगा, दूसरी जगह लैंड होगा, उसके बाद वहां से डिलीवरी होगी। भाई बहुत मस्त चीज़ चल रही है। अगर ये चीज़ सक्सेसफुली चाइना में हो पाती है तो फ्यूचर में आप देखना कि ये चीज़ इंडिया जैसी कंट्रीज़ में भी हो सकती है। देखते हैं होती है, कब तक होती है या होती है नहीं होती है। क्योंकि अगर मैं Zomato की बात करके चलूँ तो Zomato ने last-mile delivery शुरू करी है ऑफिस गोअर्स के लिए इंडिया के अंदर। ये जो सर्विस थी पहले चाइना के अंदर चलती थी, अब उसको इंडिया में रेप्लिकेट किया है Zomato ने। समझाता हूँ होता क्या है। जैसे मान के चलो कोई कॉर्पोरेट टावर है जहाँ पर बहुत सारी अलग अलग कंपनीज हैं, तो वहाँ पे Zomato अपना एक स्टेशन बना लेगा, तो डिलीवरी वाला आएगा और वो स्टेशन वाले को दे के चला जाएगा। अब वहाँ पर एक बंदा होगा जो जाके इंडिविजुअली हर जगह पे जाके दे के आएगा। तो इससे क्या होगा, डिलीवरी वाले को ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना पड़ेगा, वो सीधा आएगा, स्टेशन पे छोड़ेगा और चला जाएगा। सुनने में चीज़ अच्छी लग रही है, बाकी प्रॉफिटेबिलिटी टाइम बताएगी। अगर इंडिया की मैं डिलीवरी कंपनी जिसको रिलायंस बैक करता है Dunzo की बात करके चलूँ तो भाई Dunzo का कहना है 2025 फाइनेंशियल ईयर तक वो प्रॉफिटेबल होगी। अभी उनका प्लान है कि कैसे कैश फ्लो पॉजिटिव हो सकते हैं और धीरे धीरे जो उनके लोन्स है, जो डेट है, उसको चुका सकते हैं। अक्टूबर 2023 की अगर बात करके चले तो भाई कंपनी का बुरा हाल हो गया था, ऐसा लग रहा था कंपनी बंद हो जाएगी। उन्होंने जून जुलाई की सैलरीज भी नहीं दी थी अपने एम्प्लॉयज़ को। उसके बाद उन्होंने कहा था फरवरी 2024 तक हम भाई तुमको सैलरियां दे देंगे और उसके ऊपर इंटरेस्ट भी देंगे। दिसंबर 2023 के अंदर तो इनके जो पार्टनर सोर्स है वो बंद हो गए थे क्योंकि इन्होंने पेमेंट नहीं करी थी उनको। फिर कहीं ना कहीं पैसा का जुगाड़ हो गया और एक कंपनी बचती हुई दिखाई दी है। बट जब तक प्रॉफिट नहीं आएगा तब तक लॉन्ग रन पे कंपनी सर्वाइव करनी मुश्किल होती है। अगर हम Ola इलेक्ट्रिक की बात करके चले जो कि अपना आईपीओ निकालने का प्लान कर रहा है, उन्होंने 410 करोड़ रुपए रेस किया है डेट के अंदर। डेट का मतलब उधार के अंदर, लोन के अंदर। तो उन्होंने लोन में लिया है। हो सकता है इनको ऐसा लग रहा होगा वैल्यूएशन कट हो सकती है, या फिर उनको लग सकता है कि अभी हमारी कंपनी के जो वैल्यू है वो बहुत ज़्यादा है जो लोग वैल्यू कर रहे हैं उसके कंपैरिजन में, तो उनको लगा चलो डेट में लेस कर लेते हैं, आईपीओ निकालेंगे तो डेट को रिपे कर देंगे। अगर मैं बॉम्बे शेविंग कंपनी की बात करके चलूँ तो उन्होंने भी डेट के अंदर पैसा रेस किया है 24 करोड़ रुपए। तो अभी हमको एक दो साल तक ये ट्रेंड दिखाई देगा जहां पर डेट में पैसा रेस किया जाएगा, क्योंकि कंपनी को ऐसा लगेगा कि अगर मैं पैसा रेस करूंगा यूजिंग फंडिंग इक्विटी को डिल्यूट करके तो उनकी वैल्यूएशन नीचे हो जाएगी। अगर मैं बॉम्बे शेविंग कंपनी की बात करके चलूँ, उनका 178 करोड़ का रेवेन्यू है और उनका एबिटा माइनस थर्टी सेवन परसेंट का है। तो अगर कंपनी ने 178 करोड़ के रेवेन्यू के ऊपर 24 करोड़ का लोन लिया है, अगर हम 10% भी ब्याज मान के चले, हो सकता है कम हो पर मैं कैलकुलेशन के लिए कह रहा हूँ, तो 2.4 करोड़ का एक्सपेंस और बढ़ता हुआ दिखाई देगा, तो एबिटा इनका और नेगेटिव जा सकता है। अब यहाँ पे आपके दिमाग में ये भी आ रहा होगा भाई 24 करोड़ रुपए खर्चा करेंगे तो रेवेन्यू बढ़ेगा, हो सकता है कंपनी प्रॉफिटेबल हो जाए।
हो जाए, बट मैं अभी के मार्जिन के ऊपर अगर बात करके चलूँ तो ऐसा दिखाई दे रहा है, क्योंकि अगर मैं अपना ओपिनियन बताऊँ मुझे लगता है कि लोन तब लेना चाहिए जब आपका लेवरेज सही हो। लेवरेज का मतलब ये हो गया आप 24-25% का पैट रिपोर्ट कर रहे हो और आपने 12% के ऊपर लोन ले लिया है। मुझे लगता है अगर इस रूल के ऊपर चला जाए तो एक चीज़ सही दिखाई देती है। बाकी अगेन मुझे लगता है कि बॉम्बे शेविंग कंपनी तो सर्वाइव करी जाएगी कुछ, ये जो 1-2 साल बुरे चलने वाले, उसके बाद में जो फंडिंग का बूम आने वाला है वहाँ पर सबके सब लोग फायदा उठाएंगे। अगर मैं पॉकेट एफएम की बात करके चलूँ तो अभी रिसेंटली उन्होंने पैसा रेस किया था, अब वो ईसॉप का बायबैक कर रहे हैं 66 करोड़ रुपीस का। तो जिन एम्प्लॉयज़ के शेयर्स वेस्ट हो चुके हैं उनको मिल जाएगा। अब ये वेस्टिंग ईसॉप्स क्या होते हैं वीडियो देख लेना तब समझ में आएगा, डिटेल के अंदर मैंने बना रखी है अपने मेन चैनल के ऊपर, आई बटन में वीडियो दे देता हूँ। अगर मैं अपनी गवर्नमेंट की बात करके चलूँ तो उन्होंने फाइनेंशियल ईयर 23-24 के अंदर 16,500 करोड़ रुपीस रेस करे हैं अपनी इक्विटी बेच के। प्लान तो था 18,000 करोड़ रुपए रेस करने का, बट टारगेट्स को वो पूरा मीट नहीं कर पाए। अगर हम डिफेंस एक्सपोर्ट्स की बात करके चले, ऑल टाइम हाई पे पहुंच गए, 21,083 करोड़ पे पहुंच गए, जो कि बहुत अच्छी बात है। अगर हम ग्रोथ की बात करके चले, 32.5% ग्रोथ दिखाई दी है प्रीवियस ईयर से अगर देखा जाए तो। अगर हम GST कलेक्शंस की बात करके चले तो March के महीने में second highest ever GST collection हुई है 1.78 लाख करोड़ की। तो अच्छी बात है अगर GST कलेक्शन हुई है, इसका मतलब बिजनेस सही चल रहा है पक्के का। रियलिटी कुछ भी हो सकती है, बट इसके हिसाब से जो ट्रांजिशंस हो रही है पक्के की वो बेटर डायरेक्शन में जा रही है। अगर हम Apple की बात करके चले, Apple इंडिया का सबसे बड़ा ब्लू कॉलर जॉब क्रिएटर है। 1.5 लाख से ज़्यादा इंडिविजुअल्स उनको ज्वाइन कर चुके हैं। अभी पीएलआई स्कीम के अंदर उन्होंने अगस्त 2021 के अंदर स्मार्टफोन्स इंडिया के अंदर बनाना शुरू किया था। उसके बाद देखो भाई हायरिंग पे हायरिंग, हायरिंग पे हायरिंग चल रही है। तो बहुत सारे लोग कहते हैं कि पीएलआई का फायदा नहीं है भाई, नौकरियां क्रिएट हो रही है ना, क्योंकि गवर्नमेंट के बस की नहीं है नौकरियां क्रिएट करना। क्लियर कट बात ये है। आप सोच के बैठो कि गवर्नमेंट अब एक और कंपनी लगाएगी, एक और पीओसी खोलेगी, वहां से हायरिंग होगी, नहीं, मुझे नहीं लगता कि जो बीजेपी है उनका ये स्टांस रहने वाला है कभी भी। उनका विजन मेरे हिसाब से कहीं ना कहीं ये है कि बिजनेसेस ग्रो करे और वहां से लोग हायरिंग बढ़ाए। अभी रिसेंटली मैंने पढ़ा था कि रघुराम राजन जी बोल रहे हैं जो इंडिया के अंदर चिप्स बन रही है वो बड़े साइज की है, फोन वाली 3 नैनोमीटर तक पहुंच चुकी है, बट अभी इंडिया के अंदर 21, 22, 23 नैनोमीटर बन रही है। ये चीज़ सही नहीं है, बट मुझे लगता है कि स्टार्ट है ना, इनिशिएटिव है। एक बार वो सेटअप सेट हो जाता है ना, उसके बाद तो मशीन चेंज करनी है, लॉजिक वही चलने वाला है। तो मेरे हिसाब से कोई प्रॉब्लम नहीं है, स्केल तो हो सकता है ना। स्टार्टिंग के अंदर उन्होंने आईफोन के पुराने मॉडल्स बनाने शुरू करे थे, बट अभी कहा जा रहा है जो लेटेस्ट मॉडल्स भी आएंगे वो भी इंडिया के अंदर बनेंगे। अगर मैं Hyundai इंडिया की बात करके चलूँ तो उन्होंने हाईएस्ट एनुअल सेल्स रिपोर्ट की है फाइनेंशियल ईयर 24 के अंदर seven lakh seventy seven thousand से ज़्यादा उन्होंने गाड़ियां बेची है।
आठ परसेंट ग्रोथ दिखाई दी है ईयर ऑन ईयर। तो अच्छी चीज़ है इनके लिए भी अगर देखा जाए तो। अगर मैं लग्जरी सेगमेंट की बात करके चलूँ तो वो भी भाई हाईएस्ट सेल्स रिपोर्ट कर रहा है, पचास हज़ार से ज़्यादा गाड़ियाँ बेची गई है पहली बार लग्जरी सेगमेंट के अंदर। ऑडी 89% ग्रोथ करी है रिटेल सेल्स की अगर हम बात करके चले 2023 के अंदर। मर्सिडीज ने अपना बेस्ट एवर ईयर रिपोर्ट कर दिया। और बीएमडब्ल्यू इंडिया की बात करके चले तो उन्होंने 14,000 से ज़्यादा गाड़ियाँ बेची है। तो ये सब कुछ ना अच्छी डायरेक्शन में दिखाई दे रहा है। बाकी एक अप्रैल को अप्रैल फुल कहा जाता है, जहाँ पर लोगों का पागल बनाया जाता है। तो अगर हम गूगल के को फाउंडर्स की बात करके चले, लैरी पेज और सर्जी ब्रायन, उनका नाम फेमस था कि वो बहुत ज़्यादा लोगों के साथ में जोक मारते थे। फिर एक न्यूज़ निकल के आई थी 2024 के अंदर, जहाँ पे उन्होंने एक अप्रैल को ही बोला था कि भाई हम जीमेल निकाल रहे हैं और जहाँ पर आपको वन जीबी पर अकाउंट स्टोरेज मिलेगी। उस टाइम पे जो बाकी कॉम्पिटिटर्स थे जैसे वेबमेल वगैरह हो गए, भाई वो इतना ऑफर नहीं कर पाते थे। तो कहीं ना कहीं फ्री स्टोरेज की वजह से उन्होंने मार्केट शेयर गेन किया। आज वो पंद्रह जीबी ऑफर करते हैं। हाँ, देखा जाए उस जमाने का वन जीबी और आज के पंद्रह जीबी में बहुत फ़र्क है, क्योंकि आज अगर आप नॉर्मल चीज़ों का भी बैकअप बनाने जाते हो पंद्रह जीबी ऐसे ही भर जाता है। उस जमाने में वन जीबी एक बड़ी बात हुआ करती थी। तो अगर आपको स्टोरेज बढ़ानी है तो मैं तो सबको कहता हूँ पिक्सल वन ले लो, ढूंढो कहाँ से सेकेंड हैंड मिल रहा है, उसके अंदर अनलिमिटेड क्लाउड स्टोरेज है, लाइफ टाइम के लिए वहीं पे करते रहा करो। अगली खबर को पायलट की है। यूएस गवर्नमेंट ने ChatGPT के बाद में को पायलट को भी बैन कर दिया है गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ के लिए। ये एक बहुत बड़ी चीज़ है। अभी देखो ChatGPT ChatGPT था, को पायलट के ऊपर ये पूरा पूरा विंडोज़ का बिजनेस बिल्ड करने का प्लान कर रहे हैं, ये डेडिकेटेड की देने का प्लान कर रहे हैं। जैसे हम विंडोज़ वाली की होती थी वैसे एक की बनाने का सोच रहे हैं कि को पायलट एक सिस्टम का पार्ट बन जाए। तो अगर को पायलट को ही बंद कर दोगे, हाँ गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ के लिए बंद किया है, बट कहीं ना कहीं कम्युनिकेशन तो ये जा रहा है, दिस इज नॉट सेफ. तो अगर ऐसा कर दोगे तो लॉन्ग टर्म में रिस्क आ सकता है। अगर मैं एलॉन मस्क की बात करके चलूँ तो उनका कहना है कि जो एआई है ना वो ऐसा है कि जैसे बच्चे को बड़ा किया जा रहा है। अगर बच्चे को अच्छे संस्कार दोगे तो बच्चा अच्छा निकलेगा, बुरे संस्कार दोगे तो बच्चा बुरा निकलेगा। तो उनका ये कहना है कि 10 से 20% चांसेस है कि एआई ह्यूमैनिटी के लिए डेंजरस हो सकता है। तो जो हम पिक्चरों में देखते हैं ना कि एआई हो गया, उन्होंने दुनिया पे कब्जा कर लिया, राज करने लग गया, ये करने लग गया, वो 10 से 20% चांसेस है। और अगेन मुझे लगता है कि कोई कम चांसेस नहीं है, बड़ा चांस है। पर उनका कहना है हाईली लाइकेबल है कि भाई एआई को पॉजिटिव डायरेक्शन में ही यूज़ किया जाएगा। बाकी मुझे लगता है कि with great power comes great responsibility. जिन लोगों पे पैसा होगा वो एआई में बहुत एडवांस रहेंगे। अब उनके पास में रहेगा कि भाई उस एआई से अच्छा काम करवाना है, नेगेटिव काम कराना है, क्योंकि ऐसा माना जा रहा है कि 2030 तक एआई हम ह्यूमन से स्मार्ट हो जाएगा और दिस इज बहुत बड़ी चीज़। अगली खबर चाइना से है। तो चाइना की जो factories है वहाँ पर ग्रोथ दिखाई दे रही है। छः महीने में पहली बार जो उनका पीएमआई इंडेक्स है वो बढ़ता हुआ दिखाई दिया है। अगर मैं WhatsApp की बात करके चलूँ तो WhatsApp भी एक फीचर को टेस्ट कर रहा है जहाँ पर आप यूपीआई से इंटरनेशनल पेमेंट्स भी कर पाओगे। अब इंटरनेशनल पेमेंट्स कहाँ कहाँ पे होगी वो देखने वाली बात है। जिन जिन कंट्री से एग्रीमेंट हुआ है वहाँ पे होगी या पता नहीं कहीं पे भी हो जाएगी। बाकी अगर हम मार्केट की बात करके चले, फाइनेंशियल ईयर की शुरुआत हुई है और मार्केट हमको हेल्दी ही दिखाई दी है।
ये अच्छी चीज़ है। और ये लोग हैं हमारे सपोर्टर्स जिनकी वजह से डेली हम आप तक बिजनेस ला पाते हैं। Thank you for supporting us. और इसी के साथ में आज की वीडियो खत्म होती है। उम्मीद करता हूँ आपको मजा आया होगा। लाइक कर देना, शेयर कर देना, कमेंट बताना वीडियो कैसी लगी। बाय, गुड नाइट, गुड हाफिज, गुड मॉर्निंग, आफ्टरनून, जब भी आप वीडियो देख रहे हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।